Good evening everyone. Audio का बता दीजिएगा, ऑडियो क्लियर है? आज के दिन, आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे कुछ रीजनल प्लेयर की। रीजनल प्लेयर आपकी यूनिट 3 में इंपॉर्टेंट है। तो regional player in the sense कि वो प्लेयर्स जो आपको नॉर्थ ईस्ट में देखने को मिलेंगे या वेस्टर्न इंडिया में देखने को मिलेंगे या साउथ में देखने को मिलेंगे, तो ये सारी चीजों को भी आपने ध्यान रखना है और यहां से भी इंपॉर्टेंट सवाल बन जाते हैं। कई बार इस पोर्शन में से उतने ज्यादा टफ सवाल नहीं बनते हैं, बहुत बेसिक सवाल बनते हैं, पर क्योंकि ये वाला पोर्शन हमने पढ़ा नहीं होता, इसके बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं होता, इसको हम इग्नोर कर देते हैं, तो इससे हमको प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। आज हम पढ़ेंगे नॉर्थ ईस्ट वाला इलाका और बंगाल वाला इलाका। अगले सेशन में हम लोग बात करेंगे उड़ीसा वाले इलाके के बारे में। Then हम बात करेंगे साउथ इंडिया के कुछ प्लेयर्स के बारे में, फिर गुजरात वाले कुछ प्लेयर्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। सो वन बाय वन हम ये सारी चीजें डिस्कस करते रहेंगे। उम्मीद है ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल जो इससे पहले का टॉपिक हमने डिस्कस किया था उसमें आप लोगों को कोई डाउट नहीं होगा। एंड मोस्ट प्रोबेबली अगले वीक से आपकी टाइमिंग थोड़ी चेंज कर दी जाएंगी, टाइमिंग को थोड़ा सा जल्दी करने के लिए सोच रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। Good evening everyone, we were discussing tripartite struggle and we have discussed it in detail. Now in this session I will be focusing on few regional player such as Varmans of Kamrup and Sena of Bengal. तो आप लोगों को पता है पालास के बारे में हम लोगों ने बात की थी। तो वो जो पाला डायनेस्टी है, पाला डायनेस्टी के जस्ट बाद में कौन सी डायनेस्टी रिप्लेस करती है? सेना डायनेस्टी रिप्लेस करती है। तो यही सेना डायनेस्टी के बारे में हम लोगों ने बात करनी है। उसके अलावा हम लोगों ने बात करनी है वर्मन डायनेस्टी ऑफ कमरूप के बारे में। अब ये क्या है, जब हम लोग पढ़ रहे थे तो हम लोगों ने बात की थी हर्षवर्धन की। जब हम हर्षवर्धन की पुष्यभूति डायनेस्टी के बारे में बात कर रहे थे तो हमने बात की थी शशांक ऑफ गॉड के बारे में भी, और मैंने आपको बताया था कि शशांक ऑफ गॉड एक इंपॉर्टेंट राजा थे। इनको एलिमिनेट करने के लिए, इनको हराने के लिए एक कमरूप के राजा जिनका नाम था भास्कर वर्मन, उन्होंने हर्षवर्धन का साथ दिया था, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो वो हर्षवर्धन का साथ देने वाले भास्कर वर्मन ये कौन सी डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं? यही डायनेस्टी है वर्मन डायनेस्टी ऑफ कमरूप। तो कंफ्यूज मत करिएगा, एक वर्धन है एक वर्मन है। एंड इवन कन्नौज पे जो रूल करती है उसका नाम भी वर्मन डायनेस्टी था, लेकिन ये अलग है, इसको आप वर्मन ऑफ कमरूप के नाम से याद करेंगे। सो आपके लिए ये कौन से प्लेयर है, कनेक्टिविटी कैसे लगानी है, कनेक्टिविटी कहां कनेक्ट करना है कि पालास को रिप्लेस करके जो आएंगे वो सेनाज है, उनके बारे में बात करेंगे। और उससे पहले हम नॉर्थ ईस्ट का एक थोड़ा सा रफ आइडिया लेते हुए थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, इसको क्विकली डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और सारे पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। Is it clear और नॉट? यहां तक कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, प्लीज पूछ लीजिए। सो जो हम वर्मन डायनेस्टी के बारे में बात कर रहे हैं, इनके बारे में याद रखिएगा, ये गुप्ता डायनेस्टी के भी कॉन्टेम्प्ररी थे, हर्षवर्धन के टाइम पीरियड तक कंटिन्यू करते हैं। तो काफी लंबे टाइम पीरियड तक ये लोग रूल करते हैं कमरूप वाले इलाके में, जिसको आज प्रेजेंट डे आसाम कहते हैं। तो चलिए थोड़ा सा बात करते हैं। देखिए प्री हिस्टोरिक आसाम, अभी तक हम लोगों ने नॉर्थ ईस्ट के बारे में ज्यादा बात नहीं की है, सो क्विकली क्विकली हम डिस्कस करते चलेंगे। प्री हिस्टोरिक आसाम में देखिए सबसे पहले आता है प्रगज्योतिष किंगडम, फिर आती है इस किंगडम की दानव डायनेस्टी, भौमा डायनेस्टी और सोनितपुरा किंगडम। तो ये वो असम है जब writing material, written material available नहीं थे। तो आप एक थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि दानव डायनेस्टी और भौमा डायनेस्टी नाम की डायनेस्टी इस पर्टिकुलर एरिया में दे यूज्ड टू रूल। तो शुरुआत में बोला जाता है कि यहां पे असुर किंगडम हुआ करता था। तो इस पर्टिकुलर इलाके में नॉर्मली आप माइथोलॉजिकली भी जोड़ेंगे तो बहुत सारे ऐसे रेफरेंस देखने को मिलेंगे और पर्टिकुलरली इस तरीके से मेंशन किया जाता है। तो सेंट्रल असम और केरला के इलाके के तरफ ये माना जाता था कि असुर किंगडम या सोनितपुरा किंगडम हुआ करते थे, और सोनितपुरा किंगडम का ही कॉन्टेम्पररी किंगडम था प्रगज्योतिष किंगडम। ये दोनों आपको प्री हिस्टोरिक टाइम पीरियड में भी इनका रेफरेंस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहला रेफरेंस इस पर्टिकुलर एरिया का आपको यहां पे देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको कनेक्ट करना पड़ता है ना कि कहां से स्टार्टिंग हुई। जैसे हम लोग हड़प्पा के बारे में बात करते हैं तो हड़प्पा तो नॉर्थ वेस्ट में है, नॉर्थ ईस्ट की स्टार्टिंग में क्या क्या मेंशन है, कहां का मेंशन है, माइथोलॉजिकल सोर्सेज में हमारा मेंशन है। जैसे कि कलिक पुराण में बनसुर नाम का एक आखिरी राजा है जो कि असुर किंगडम से बिलोंग करता है, जो कि एक एंटी ब्राह्मणिकल कैरेक्टर है।
तो मैंने आप लोगों को बताया था असुर, राक्षस, ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने बताए थे और आपको पता होना चाहिए। मैंने बताया था असुर वो हैं जो भगवान के साथ लड़ते हैं, देवों के साथ लड़ते हैं, ताकि वो लोग आकाश पे, स्वर्ग पे कब्जा कर सके। सो माइथोलॉजिकली में आपको, माइथोलॉजी में आपको पता है देवों की, भगवानों की, सबका रेफरेंस है और उन्हीं के साथ as a anti character, as a antagonist Asur kingdom का भी मेंशन देखने को मिलता है। इतना क्लियर है जी? यस और नो बताते चलिएगा, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो प्लीज पूछते चलिएगा। तो इस पर्टिकुलर एरिया में जो पहली लेजेंडरी डायनेस्टी आपको देखने को मिलती है that is Danava dynasty. So अभी तक मैंने क्या बताया, मैंने ये बताया कि माइथोलॉजिकल जितने भी आपके सोर्सेज हैं, रिलीजियस लिटरेचर है, उसमें आपको इस पर्टिकुलर एरिया का रेफरेंस देखने को मिलता है और असुर किंगडम या सोनितपुरा किंगडम के नाम पे देखने को मिलता है। और साथ ही साथ उसके कॉन्टेम्पररी एक और किंगडम थी जिसका नाम था प्रगज्योतिष किंगडम। तो यहाँ की पहली डायनेस्टी है दानव डायनेस्टी। इस डायनेस्टी के कुछ राजाओं का नाम देखने को मिलता है। इनके पहले राजा महिरंगा है, आखिरी राजा है घटकासुर। और इस डायनेस्टी के बारे में आपको इतना ही आइडिया होना चाहिए कि कीरत ओरिजिन से बिलोंग करती थी, पर यहाँ पे कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं है। तो ज्यादातर ये सोर्सेज आपको रिलीजियस सोर्सेज से देखने को मिलते हैं, माइथोलॉजिकल सोर्सेज से देखने को मिलते हैं। तो इस पर्टिकुलर एरिया की पहली डायनेस्टी है दानव डायनेस्टी। पहले राजा महिरंगा और आखिरी राजा है घटकासुर। फिर भौमा डायनेस्टी आती है, दूसरी डायनेस्टी जिसको सेकंड लेजेंडरी डायनेस्टी बोला गया है। तो नरकासुर के बाद भागदत्त है, पुष्पदत्त है, वज्रदत्त है, ये सारे नाम देखने को मिलते हैं और इनका नाम मेंशन किया जाता है महाभारत में भी और रामायण के टेक्स्ट में भी। नरकासुर का लेजेंड तो कलिक पुराण में भी मेंशन है, योगनी तंत्र में भी मेंशन है। तो ये वो सारी डायनेस्टी है जिनका मेंशन आपको माइथोलॉजिकल लिटरेचर में ही देखने को मिलता है। क्लियर है जी इतना? यस और नो बताते चलिएगा। तो 10th century में आगे चल के जब कलिक पुराण लिखा गया तो बताया गया कि इस डायनेस्टी को स्टैब्लिश किया था नरकासुर ने, घटक को एलिमिनेट करके, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। और इसका आखिरी राजा सुपर्णा था जिसको उसके मिनिस्टर ने मारा और उसके बाद कोई ज्यादा एविडेंस देखने को नहीं मिलता। तो ये सारा आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए, ज्यादा डिटेल में हम लोग यहाँ पे बात नहीं करेंगे, एक बेसिक आइडिया आपको पता होना चाहिए।
तो अलग अलग राजा आते हैं, भागदत्त आते हैं और ये सारी चीजें आते हैं। उसके साथ साथ अलग अलग डायनेस्टीज आती रहती है। इनका मेंशन महाभारत में भी देखने को मिलता है और भामा डायनेस्टी किंग्स का खासकर मेंशन महाभारत में देखने को मिलता है। और ऐसा देखने को मिलता है कि ये लोग कौरवों की साइड से लड़े थे। आपको पता है महाभारत में कुरुक्षेत्र की लड़ाई में एक तरफ पांडव थे, दूसरी तरफ कौरव थे, तो ये कौरव की तरफ लड़े थे इनके राजा भागदत्त। ऐसा माना जाता है कि जो नरकासुर है उनको श्री कृष्ण जी ने मारा था, भगवान श्री कृष्ण ने उनका वध किया था, इसीलिए भागदत्त कौरवों की साइड से लड़ रहा है क्योंकि वो एंटाई कृष्णा है। यहां तक कि यह भी मेंशन किया जाता है कि युधिष्ठिर का जब राजतिलक होता है तो अर्जुन राजसूय यज्ञ जब परफॉर्म करते, इससे भागदत्त के दिल में थोड़ी जेलसी आती है और दोनों के बीच में लड़ाई होती है। तो एक तरफ अर्जुन है, पांच पांडवों में से एक पांडव, और दूसरी तरफ भागदत्त है। तो अभी तक आपको क्या समझ में आ रहा है? ये सब बेसिक चीजें यही है कि इनका मेंशन ऐसा दिखाया गया है कि ये महाभारत के कॉन्टेम्प्ररी हैं और ये एक तरीके से एंटाई पांडव से। तो भागदत्त को अर्जुन हरा देंगे और अश्वमेध यज्ञ में दोबारा से अर्जुन इनके सन वज्रदत्त को हराएंगे। इतना क्लियर है? यस और नो बताएं पहले। Is it clear और नॉट, ये बताएं पहले। तो एक तरीके से बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए कि ये मेंशन कहां देखने को मिलता है। थोड़ा डायनेस्टीज के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया है। क्यों दिया ये आइडिया? कि कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश हो सके, ऐसा ना लगे कि एब्रप्टली बीच में से कौन सी चीज कहां से आ गई। तो चलिए आगे बात करते। तो अभी हम लोग प्री हिस्टोरिक चीजों के बारे में बात कर रहे थे, अब प्रागज्योतिष किंगडम के बारे में बात करते हैं। जैसा मैंने बताया प्रागज्योतिष किंगडम का मेंशन रामायण महाभारत में देखने को मिलता है। इवन कमरूप का नाम और प्रागज्योतिष का नाम एक ही जगह के साथ एसोसिएट किए जाते हैं और इस नाम के पीछे अलग अलग थ्योरीज दी जाती है। जैसे कलिक पुराण में यह बोला गया कि ब्रह्मा भगवान ने सबसे पहले कैलकुलेशन ऑफ स्टार यहीं पे किया था, इसीलिए इसको ज्योतिषपुर कहा जाता है, यानी ज्योतिषी से रिलेटेड। यानी जो हम पढ़ते हैं एस्ट्रोलॉजी में कि कौन सा तारा, कौन सा नक्षत्र, कौन सा ग्रह कौन सी पोजीशन में जो हॉरोस्कोप पढ़ते हैं, ऐसा माना जाता है कि उसका सबसे पहले जो पूरा कोडिफिकेशन है वो यहीं पे किया गया था बाय लॉर्ड ब्रह्मा, इसलिए इसका नाम ज्योतिषपुर है, प्रागज्योतिषपुर।
उसके अलावा यह भी बोला जाता है कि यहां कामदेव जिनको गॉड ऑफ लव बोला जाता है, माना जाता है कि शिव जी के साथ उनकी जब लड़ाई हो गई थी तो शिव जी के ग्लांस से वो यहीं पे जब राख हो गए थे तो वो दोबारा जन्म लेते हैं और इसी पर्टिकुलर एरिया में लेते हैं, इसलिए इसका नाम कमरूप हो गया। सो ऐसी और बहुत सारी थ्योरीज हैं, इस पे हम अब आगे डिस्कस करते हैं। ये सारी थ्योरीज से आगे निकल के हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज के बारे में। तो ये है आपका पहला रेफरेंस जो कमरूप के बारे में देखने को मिलता है, और ये तब देखने को मिलता है जब यहाँ पे गुप्ता डायनेस्टी रूल कर रही थी। शुरुआत में मेंशन देखने को मिलता है as a vassal of Samudragupta. तो नाम के अलग अलग थ्योरीज, अलग अलग वर्जन्स के बारे में हम लोग ज्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे, उसका उतना रेलेवेंस नहीं है, वो आप लोग पढ़ लीजिएगा। अभी हम बात करते हैं हिस्टोरिकल रेफरेंस से। सो इस एरिया का पहला मेंशन आपको देखने को मिलता है as a contemporary of Gupta empire. अभी तक जो भी मेंशन देखने को मिलता था, जो मिला है, जो मैंने अभी आपको बताया, वो सब प्री हिस्टोरिक असम का लेजेंडरी मेंशन है, यानी वो है जो महाकाव्यों में मेंशन है, जो महाभारत में मेंशन है, रामायण में मेंशन है, हमारे कल्चर और हमारे ट्रेडिशन से रिलेटेड अलग अलग लिटरेचर, अलग अलग इतिहास में मेंशन है। पर हिस्टोरिकल सोर्सेज में देखें तो पहला मेंशन देखने को मिलता है वर्मन डायनेस्टी का, और यही हमारे सिलेबस में। ये वर्मन डायनेस्टी वही डायनेस्टी है जो कि आपको गुप्ता डायनेस्टी के टाइम पीरियड में भी देखने को मिलेगी, क्योंकि आपको पता है गुप्ता डायनेस्टी 319 एडी से गुप्ता एरा स्टार्ट होता है। 540 550 तक वो पावरफुल प्लेयर रहते हैं, पावरफुल नहीं थोड़े वीक हो चुके हैं, लेकिन उसके बाद आपको यह भी पता है कि 606 से लेके 647 एडी तक हर्षवर्धन राजा थे। तो आपको देखने को मिलेगा कि वर्मन डायनेस्टी हर्षवर्धन के भी कॉन्टेम्पररी है। सो कामरूप एक पावरफुल और एक फॉर्मेडेबल किंगडम थी नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, जिसमें तीन अलग अलग डायनेस्टीज रूल करती हैं, वर्मन्स, मलेच्छास एंड पालास। मैं आगे मूव करूं उससे पहले ये याद रखिएगा, ये वो पाला नहीं है, वो दूसरे पाला है, ये दूसरे पाला है, ठीक है। जैसे सुनील शेट्टी शिल्पा शेट्टी भाई बहन नहीं है, रोहित शेट्टी शिल्पा शेट्टी भाई बहन नहीं है, वैसे ही ये पाला और वो पाला अलग है, ठीक है। ये पाला डायनेस्टी ऑफ कमरूप है और दूसरी वाली पाला डायनेस्टी ऑफ बंगाल है।
वो पाला जो कि ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में इन्वॉल्व थी, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में पार्टिसिपेट करती है। तो दोनों पाल अलग हैं, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। Is it clear और नॉट? कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, प्लीज पूछते चलिएगा। सो बात करते हैं वर्मन डायनेस्टी की। ये पहले हिस्टोरिकल डायनेस्टी है कामरूप रीजन की। मैं रिपीटेडली एक ही चीज रिपीट कर रहा हूं जो इससे पहले मैंने भौमा डायनेस्टी बताई थी, सोनितपुरा किंगडम बताया था, या मैंने दानव डायनेस्टी बताई थी, वो सब लेजेंडरी डायनेस्टीज थी। हिस्टोरिकल डायनेस्टी यानी जिसका हिस्टोरिकली रेफरेंस मिलता है, वो पहला नाम आपको देखने को मिलता है, that is Varmans. क्या है जी वो? वर्मन्स है। और ये वर्मन्स कहां देखने को मिलते हैं? इनके पहले राजा का नाम देखने को मिलता है as a contemporary of Samudragupta. आपको पता है समुद्रगुप्त ने बहुत सारे एरिया पे कब्जा किया था। मैंने आप लोगों को प्रॉपर पूरी लिस्ट प्रोवाइड कराई है कि कौन कौन से एरिया में समुद्रगुप्त का कब्जा था। राजाओं का राजा महाराजा परम भाट्रक समुद्रगुप्त कितने राजाओं पे कब्जा करके बैठा था। साउथ वाले इलाके के राजा को हरा के उनका एरिया वापस किया था। सब बता चुका हूं मैं आप लोगों को। और ये सारी इंफॉर्मेशन हमको मिलती है प्रयाग प्रशस्ति में से, जो इनके कोर्ट पोएट हरिसेन ने लिखी है। तो ये प्रयाग प्रशस्ति से जो इंफॉर्मेशन मिलती है उसी में आपको ये एज अ कॉन्टेम्प्ररी भी देखने को मिलते हैं। इनके पहले राजा जिनका नाम है पुष्यवर्मन। अब जैसा कि आपको पता है एक मंत्र है, कैसा मंत्र है कि जैसे 2 + 2 4 होता है, रात के बाद दिन आता है, दिन के बाद रात आती है, वैसा ही एक मंत्र ये है कि जैसे ही राजा वीक होगा, किंग थोड़ा वीक होगा, उसके सामंत इंडिपेंडेंस अनाउंस करेंगे। ये बहुत बेसिक रूल है जो सबको पता है, इसमें कुछ डाउट नहीं होना चाहिए। सो पुष्यवर्मन के टाइम पीरियड में समुद्रगुप्त है, तो क्या कोई समुद्रगुप्त के खिलाफ बोलने की कोशिश करेगा? Not possible. Samudragupta के खिलाफ कोई बोलने की कोशिश कर ही नहीं सकता। समुद्रगुप्त कितना पावरफुल है सब जानते हैं, पर आप कितनी भी पावरफुल एम्पायर हो, कितनी भी पावरफुल डायनेस्टी हो, आपको भी वीकनेस देखनी पड़ेगी। और जब ऐसा होगा तो वही वर्मन्स जो कभी आपके सबऑर्डिनेट हुआ करते थे वही इंडिपेंडेंस मांगेंगे। और उनके राजा महेंद्र वर्मन, महेंद्र वर्मन ऐसे राजा हैं जो दो अश्वमेध यज्ञ करेंगे।
He will perform 2 horse sacrifices. अब ये हॉर्स सेक्रीफाइसेस आप समझ सकते हैं कि सर सिर्फ नाम के लिए होती है, नहीं, ये तब कराई जाती है, तब कोई राजा अटेम्प्ट करता है जब वो इंडिपेंडेंस अपना क्लेम कर रहा हो, जब वो पावरफुल हो चुका हो। तो कामरूप की इंडिपेंडेंस का क्लेम किया है महेंद्र वर्मन नाम के राजा ने, और साथ ही साथ उस ब्रैकेट में आपको उसका साल भी दिख जाएगा। सो महेंद्र वर्मन इन 470 टू 494 एडी के टाइम पीरियड के बीच में रूल करते हैं, और ये करते हैं अश्वमेध यज्ञ, जिसको कहते हैं हॉर्स सेक्रीफाइस। इस सेक्रीफाइस में क्या किया जाता है जी? इसमें बड़ा सिंपल सा फंडा है कि राजा का एक horse along with soldier open छोड़ दिया जाता है, विथ उसको कोई लिमिटेशन नहीं है, वो दुश्मन की टेरिटरी पे भी जाएगा, हर एक जगह में जाएगा। तो फॉर इंस्टेंस मान लीजिए राजा ए है जो हॉर्स सेक्रीफाइस करना चाहता है, चलिए करना चाहता है, राजा को कोई कौन रोक सकता है। और बी टेरिटरी है एनिमी की टेरिटरी, तो राजा का हॉर्स अलोंग विद सोल्जर, इसके आसपास बाकी सारे सोल्जर्स के साथ ये बी की टेरिटरी में पहुंच गया। अब बी वाले राजा के पास दो ऑप्शन है, या तो वो इस हॉर्स को रोकने की कोशिश करे और दूसरा ऑप्शन है कि वो अपने एरिया से पास ऑन होने दे। इन केस वो अपने एरिया से पास ऑन होने देता है, इसका मतलब ये है कि बी वाला राजा कह रहा है कि मैं वीक हूं, ए वाला राजा यानी पावरफुल है, ए वाला राजा पावरफुल है, बी वाला वीक है, और बी वाला एक्सेप्ट कर रहा है कि ए वाला पावरफुल है और मैं उसका सबऑर्डिनेट हूं क्योंकि मैं उसका रूल एक्सेप्ट कर रहा हूं, क्योंकि उसके अश्वमेध यज्ञ को मैंने नहीं रोका। दूसरा क्राइटेरिया यह है, दूसरा कंडीशन यह है कि आपने उसको रोकने की कोशिश की, रोकने की कोशिश की तो दो कंडीशंस हैं, या तो आप उसको रोकने में सक्सेसफुल हो जाओगे, अगर आप उसको रोकने में सक्सेसफुल हो गए, उसके हॉर्स को मार दिया आप लोगों ने, इसका मतलब यह है कि ये अश्वमेध यज्ञ फेल हो गया। लेकिन अगर आपने रोकने की कोशिश की और आप उसको रोक नहीं पाए, आप उसको हरा नहीं पाए, वो जीत गए सोल्जर्स, वो हॉर्स को बचा ले गए, उन्होंने आपको डिफीट कर दिया, यानी इसमें भी आपको उसका रूल एक्सेप्ट करना पड़ेगा, यानी फिर से सेकंड कंडीशन आ गई। तो अश्वमेध यज्ञ को रोकने का एक ही तरीका है कि जिस राजा का अश्वमेध यज्ञ है उसको हराना पड़ेगा, उस हॉर्स को, उसके सोल्जर्स को हराना पड़ेगा। तो महेंद्र वर्मन ने ये क्लेम किया है, और अगर कोई राजा ये कर रहा है इसका मतलब ये है कि वो अपने आप को एक्सर्ट करना चाहता है, वो क्लेम करना चाहता है कि अपन अब लिबिर लिबिर नहीं करेंगे, अपन को चाहिए फुल रिस्पेक्ट, फुल इज्जत।
सो इलाहाबाद प्रशस्ति यानी प्रयाग प्रशस्ति में इनको फ्रंटियर रूलर बोला गया है। फ्रंटियर रूलर यानी वो लोग जो फ्रंट्स पे यानी बाउंड्री पे रूल करते थे on the behalf of Gupta empire. So मैंने बताया प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के लिए लिखी गई है, और समुद्रगुप्त के आगे कोई बोल सकता है क्या? आप लोगों ने मीम सुना भी होगा। तो समुद्रगुप्त भाई, इनके आगे कोई बोल सकता है? कोई नहीं बोल सकता। समुद्रगुप्त के आगे नहीं बोल सकते, उनके फ्रंटियर रूलर बन के ये रूल कर रहे। पर आगे चल के जब समुद्रगुप्त नहीं रहे तो महेंद्र वर्मन बोला कि अपन आजाद है। अब सद इंस्क्रिप्शन ऑफ आदित्य सेन के बारे में बात करें तो सुस्ती वर्मन को महासेन गुप्ता ने हराया था। सुस्थी वर्मन को महासेन गुप्ता यानी बंगाल के इलाके के महासेन गुप्ता ने हराया था। वर्मन्स के बाद डायनेस्टीज मलेच्छास की आती है, फिर पालास की आती है। थोड़ा आपको आइडिया पता भी होगा कि ये सुस्ती वर्मन को महासेन गुप्ता ने हराया था और ये सुस्ती वर्मन के ही परिवार से बिलोंग करते थे, अगली जनरेशन से बिलोंग करते थे भास्कर वर्मन। ये महासेन गुप्ता ही तो शशांक के अलाय है, सॉरी। तो आपको इस तरीके से कनेक्ट करते हुए चलना है। कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो प्लीज पूछते चलना है, ठीक है जी? क्लियर है? यस और नो बता दीजिएगा। तो इस तरीके से आपको बताना है। तो अब इंपॉर्टेंट राजाओं के बारे में बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज के बारे में बात करते हैं। और अभी तक जो आप लोगों ने जो हम लोगों ने डिस्कस किया वो एक बेसिक चीजें हमने डिस्कस की, तो आपको पता ही चल गया होगा कि क्या क्या है। तो इनके ब्रदर थे सुप्रस्थी वर्मन, जिनको मार दिया गया था। किसने मारा था? महासेन गुप्ता ने मारा था। और इसी का बदला भास्कर वर्मन लेंगे अलॉन्ग विथ हर्षवर्धन, उस किस्से और उस कहानी पे भी आते। तो ये राजा है और ये राजाओं की लिस्ट है। ये ब्लू में जो आपको दिख रहे हैं ये सब राजा हैं। पुष्य वर्मन पहले राजा है, भास्कर वर्मन आखिरी राजा है, उसके बाद के राजा का नाम अननोन है, नहीं पता कौन सा राजा है। सुप्रस्थी वर्मन आपको पता है, सुस्थी वर्मन भी आपको पता है।
तो ये वो राजा है जिनका गॉड के या गॉड्स के अलाय, बंगाल के अलाय के साथ एनिमिटी चल रही है, दुश्मनी चल रही है। और शशांक से ये भी परेशान है, शशांक से डायरेक्टली या फिर उनके अलाय से ये भी परेशान है जितना ही हर्षवर्धन परेशान थे। इसीलिए ये भास्कर वर्मन हर्षवर्धन के साथ अलायंस करते हैं। पर एक चीज याद रखिएगा, हर्षवर्धन के बाद भी कोई उनके सक्सेसर्स नहीं थे और भास्कर वर्मन के भी आपको ज्यादा सक्सेसर्स नहीं देखने को मिलते। तो पुष्यवर्मन के बारे में बात करते। अब देखिए, मैंने बताया था आपको कि अपने नाम को लेजेंडरी फिगर्स के साथ आप जब एसोसिएट करते हैं तो आपकी रिस्पेक्ट बढ़ जाती है। तो पुष्यवर्मन अपने आप को बोलते हैं कि मैं नरका भागदत्त का डिसेंडेंट हूं। ये क्लेम करते हैं कि मैं भौमा डायनेस्टी से बिलोंग करता हूं, यानी हमारे पूर्वज जो थे, हमारे जो वंशज थे वो राजा थे, और इसीलिए ये भी क्लेम करते हैं कि मैं उसी परिवार से बिलोंग करता हूं। टाइटल लेते हैं महाराजा धीराज का। अब महाराजा धीराज नॉर्मली वो राजा लेते हैं टाइटल जो इंडिपेंडेंट हो। अब इनकी इंडिपेंडेंस कितनी थी ये तो डिबेटेबल है, क्योंकि इंडिपेंडेंट तो नहीं थे ये। समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड में इंडिपेंडेंस क्लेम करना थोड़ा सा रिस्की था इनके लिए। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पावरफुल राजा है भास्कर वर्मन, और वही सारी इंफॉर्मेशन देते हैं। उन्हीं की ग्रांट है दूबी ग्रांट। उस दूबी ग्रांट में जो उन्होंने पूरा रिकॉर्ड दिया है तो उसमें पूरे राजाओं का नाम लिखा है, और उसी में ये लिखा है कि राजाओं के राजा नरका के क्लैन से बिलोंग करने वाले पुष्यवर्मन हमारे पूर्वज हैं। और बोला गया है कि वो इतने महान है कि उनका तेज, उनका फेम शिव भगवान के जितना है, इतने दयालु कि इंद्र भगवान जितने सेक्रीफाइसेस करे, दुश्मनों का नरसंहार करने वाले पुष्यवर्मन। तो तारीफ लिखी है भास्कर वर्मन ने अपने फोर फादर पुष्यवर्मन की, जो कि पहला राजा है वर्मन डायनेस्टीज ऑफ कमरूप का। ऐसा ही नालंदा क्ले सील में भी लिखते हैं वो। लेकिन एक चीज ये भी है कि भास्कर वर्मन और पुष्यवर्मन के बीच में बहुत ज्यादा फर्क है। इवन नरका और पुष्यवर्मन के बीच में कितना फर्क है, क्योंकि वो तो बहुत एक तरीके से प्री हिस्टोरिक नाम है डायनेस्टीज के, तो ये आपको पता होना चाहिए। शायद इसीलिए नाम जोड़ा गया ताकि नाम को एक वैल्यू मिल सके, एक रेलेवेंस मिल सके।
जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोलूं कि मैं उसी परिवार से बिलोंग करता हूं जिस परिवार से XYZ नाम के फेमस राजा बिलोंग करते हैं। जैसे ही ये नाम मेरा उनके साथ एसोसिएट हो जाता है, मेरी वैल्यू बढ़ जाती है। ठीक है, तो यही स्कॉलर्स का मानना है कि ये नाम शायद इसलिए भी जोड़ा हो सकता है ताकि पुष्यवर्मन को एक थोड़ा रिस्पेक्ट मिल जाए, थोड़ा एक्सेप्टेंस मिल जाए। अब पुष्यवर्मन की ओरिजिन कैसे हुआ, स्टार्टिंग कैसे हुई, कोई आइडिया नहीं। यहां तक कि ये जो वर्मन टाइटल कहां से आया इसके बारे में भी बहुत कोई आइडिया नहीं, क्योंकि वर्मन डायनेस्टी तो अलग अलग एरिया में रूल कर रही है। तो कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि ये वहीं से वर्मन्स आए हैं, लेकिन कुछ ऐसे एविडेंस है नहीं जो सपोर्ट कर सके किसी भी थ्योरी को। सो ऐसा माना गया है कि ये एक आर्यन स्टॉक के एक एडवेंचरस चीफ थे पुष्यवर्मन, जिनको लगा कि कमरूप के आसपास मौका है, तो उन्होंने पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का फायदा उठाया, अपने आप को किंग अनाउंस किया और क्लेम किया कि मैं नरका भागदत्त के परिवार से बिलोंग करता हूं। इलाहाबाद पिलर समुद्रगुप्त का मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, उसमें इनको दिखाया गया एज अ फ्रंटियर किंगडम, और इनके आसपास कौन है, दवक, नेपाल, कार्तिपुर, समतत्ता, ये सब क्या बताए गए हैं, these all are referred as frontier states. ये वो सारे स्टेट्स हैं जो कि समुद्रगुप्त के सामने ट्रिब्यूट देते हैं और उसका कमांड एक्सेप्ट करते हैं। इतना क्लियर है बुरांग जी? ये नो बताएं। सो बेसिकली अभी हमने बात क्या की, हमने बात की पुष्यवर्मन का ओरिजिन का, कि वो कैसे लेजेंडरी डायनेस्टी से क्लेम करते हैं और समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड में उनके सबऑर्डिनेट के रूप में रूल करते थे, और इनका नाम का मेंशन देखने को मिलता है in Allahabad pillar inscription of Samudragupta. जल्दी से बताइए बुरांग जी, ये पिलर इंस्क्रिप्शन किसने लिखा था और कौन सी भाषा में लिखा हुआ है, बताइए। इसके बाद दूसरे राजा हैं समुद्रवर्मन। तो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन का नाम याद रखना है आप लोगों ने, समुद्रगुप्त का है, लिखा है उनके कोर्ट पोएट ने जिनका नाम है हरीश सेन, और लैंग्वेज कौन सी है, संस्कृत भाषा है। तो समुद्रगुप्त के बारे में सारी इंफॉर्मेशन आपको यहीं देखने को मिलती है। इसको प्रयाग प्रशस्ति भी बोला गया है, जी हाँ बिल्कुल, या फिर इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन भी इसी को बोला गया।
समुद्रवर्मन के नाम से देख के लगता है कि ये शायद इनका नाम समुद्रगुप्त के नाम से इंस्पायर होके पुष्यवर्मन ने अपने मालिक को खुश करने के लिए ऐसा नाम रखा होगा। ये महाराजा धीराज का टाइटल लेते हैं, कुछ ज्यादा जानने की जरूरत है नहीं। फिर बात करते हैं बालवर्मन की। बालवर्मन ने मैट्रिमोनियल अलायंसेस एस्टेब्लिश किए विद कश्मीर के राजा, और इनकी डॉटर अमृत प्रभा का नाम काफी ज्यादा फेमस है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि कश्मीर एक टाइम पीरियड तक मोनेस्ट्रीज, टेम्पल्स की जगह थी और उसमें बहुत सारी मोनेस्ट्रीज एस्टेब्लिश करने वाली यही डॉटर थी बालवर्मन की, जिसका नाम है अमृत प्रभा। तो इनकी शादी किससे हुई है? मेघवर्मन ऑफ कश्मीर, कश्मीर के राजा से। और ऐसा माना जाता है कि समुद्रगुप्त की लड़ाई बालवर्मन के साथ हुई थी अश्वमेध यज्ञ के टाइम पीरियड में। अब बहुत सारा इसमें ऐसे रिसोर्सेज, ऐसे सोर्सेज या ऐसे मेंशन देखने को मिलते हैं जो थोड़ा सा क्रोनोलॉजिकली ऐसा लगता है कि एरर है, पर जो मेंशन हुआ है वो सारी चीजें मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूं। तो अमृत प्रभा का नाम याद रखिएगा, क्योंकि जब आप कश्मीर की हिस्ट्री को देखते हैं तो कश्मीर में शुरुआत में बहुत सारे टेम्पल्स का मेंशन आपको देखने को मिलता है, बहुत सारी मोनेस्ट्रीज का नाम आपको देखने को मिलता है। मुस्लिम इन्वेजन से पहले आपको यहाँ पे बुद्धिज्म का सेंटर, हिंदुइज्म का सेंटर, खासकर बुद्धिज्म और हिंदुइज्म के अलावा भी और बहुत सारे सेक्ट्स का, इवन सन टेम्पल भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो अमृत प्रभा का नाम मत भूलिएगा। फिर बात करते हैं महेंद्र वर्मन। महेंद्र वर्मन के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। तो ये वो राजा है जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ किए और बोला कि हम गुप्ता डायनेस्टी से अब आजाद हैं। महेंद्र वर्मन कह रहे हैं कि अब हम आजाद हैं, हम अपना खुद का रूल स्टैब्लिश करेंगे। और माना गया कि ये कॉन्टेम्पररी है कुमारगुप्त फर्स्ट और स्कंदगुप्त के, यानी उस टाइम तक थोड़ा सा आपको भी पता है गुप्ता एम्पायर डाउनफॉल में आ चुका था। आपको ये आइडिया होना चाहिए कि Gupta empire downfall start CG2 के टाइम पीरियड में ही हो चुका था। अब बात करते हैं आखिरी राजा भास्कर वर्मन के बारे में। सो इस डायनेस्टी का सबसे ज्यादा ग्रेटेस्ट मोनार्क है भास्कर वर्मन, और इस एरिया का बहुत बड़ा रिमार्केबल रूलर भी है भास्कर वर्मन। हर्ष चरित्र में इसका मेंशन देखने को मिलता है।
और आपको जो हर्षचरित्र आपकी देखने को मिलती है बाणभट्ट के द्वारा, तो ये भी लिखा गया है कि इन्होंने कैसे एम्बेसडर को भेजा जिसका नाम था हमसा वेगा, ताकि ये मदद ले सके, क्योंकि इन दोनों के एनिमी एक ही थे, महासेन गुप्ता और शशांक। दोनों की कहानी बहुत ज्यादा सिमिलर है, जैसे हिंदी के सोप ओपेरास की कहानी होती है। दोनों इस बात से परेशान थे, हर्षवर्धन और भास्कर वर्मन की उनके परिवार के मेंबर्स को या तो शशांक या उसके अलाय महासेन गुप्ता ने मारा है। तो एक तरफ शशांक इन्वॉल्व थे, शशांक के अलाय में आपको पता है मालवा के राजा थे जिन्होंने उनके सिस्टर के हस्बैंड को मारा था, या दूसरी तरफ अलाय में महासेन गुप्ता थे जिन्होंने भास्कर वर्मन के परिवार को मारा था। तो ये आपको इतना एक रफ आइडिया होना चाहिए। तो भास्कर वर्मन अब गद्दी पे बैठे और उनको बदला तो लेना है। उनके फादर को मारा जा चुका है, उनके ब्रदर सुप्रस्थिति वर्मा को मारा जा चुका है। इन्होंने क्लेम किया कि मैं नरकासुर, भागदत्त और वज्रदत्त के परिवार से बिलोंग करता हूं, और इनके बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है Dubi and Nidhanpur copper plates से। कहां से इंफॉर्मेशन मिलती है? Dubi and Nidhanpur copper plate inscription से। सो महासेन गुप्ता और शशांक अलाई थे। महासेन गुप्ता के जाने के बाद सारा इलाका शशांक के कंट्रोल में आ चुका था, बंगाल वाला इलाका। अब दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, ये हम सुनते आए हैं, इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन आपको यहां देखने को मिलेगा। तो हमेशा याद रखिएगा, राजाओं में, पॉलिटिशियंस में कभी भी दुश्मनी और दोस्ती परमानेंट नहीं होती। ये अपना एम्बेसडर हमसा वेगा को भेजते हैं और बोलते हैं कि कोएलिशन किया जाए और ये जो बीच में हमारे एनिमी है इनको एलिमिनेट किया जाए। तो किंग ऑफ गॉड इन्होंने परेशान कर रखा था जिसका नाम शशांक है। तो ये कोएलिशन का मेंशन आपको देखने को मिलता है और ये ह्यून सांग भी इसका मेंशन करते हैं। राजवर्धन जो कि हर्षवर्धन के बड़े भाई थे, उनको गौड़ के राजा ने मारा था। तो दोनों के लिए एक म्यूचुअल और एक कॉमन एनिमी दिख रहा था, तो कोएलिशन दोनों के लिए फायदे का सौदा था। बाना भट्ट के लेकिन जब आप अकाउंट की बात करते हैं, बाना भट्ट के जब आप हिस्ट्री की बात करते हैं तो उससे थोड़ा क्रोनोलॉजिकली इश्यू क्रिएट होते।
तो ये कोएलिशन फोर्सेस एक्चुअली में हर्षवर्धन और भास्कर वर्मन की डिफीट करती हैं शशांक को, और इसके बाद भास्कर वर्मन उस इलाके पे कब्जा करते हैं जो कभी इनके फादर या इनके ब्रदर के पास होता था। बंगाल वाले बहुत सारे इलाके में कब्जा कर लेते हैं। और ये भी बताया जाता है कि भास्कर वर्मन के बारे में ह्यून सांग भी मेंशन करते हैं और कहते हैं कि बहुत अच्छे राजा हैं, बहुत पावरफुल राजा है और इनका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है नालंदा की बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री के ऊपर भी। ये पर्सनली शैविज्म के फॉलोवर थे, लेकिन पढ़ने और लिखने के काफी ज्यादा इच्छुक थे, इसीलिए ये ह्यून सांग को इनवाइट करते हैं अपने दरबार में कि आइए ह्यून सांग जी, आप हमारे दरबार में आइए। ह्यून सांग मेंशन ये करते हैं कि भास्कर वर्मन ने एक मैसेज भेजा, मैसेंजर को भेजा शीलभद्र पे और बोला कि आइए आप हमारे यहाँ पे विजिट करिए। सो ये याद रखिएगा। और एक्चुअली में कई बार ऐसा भी बोला जाता है, कई सोर्सेज में ऐसा देखने को मिला है, दो ये वेरीफाइड है या नहीं इसमें थोड़ा डाउट है, कि भास्कर वर्मन और हर्षवर्धन के बीच में लड़ाई भी हो गई थी क्योंकि ह्यून सांग को रिलीज नहीं कर रहे थे भास्कर वर्मन। सो इनविटेशन पे कमरूप आते हैं, बहुत सारे महीने पे यहीं पे रहते हैं। उसके बाद हर्षा कहते हैं कि वापस भेज दो ह्यून सांग को, और ये मना कर देते। इसके बाद जब हर्षवर्धन धमकी देते तो फिर ह्यून सांग को भेजा जाता है, और जब वापस जाते हैं ह्यून सांग हर्षवर्धन के दरबार में तो सब लोगों को बुलाया जाता है, बोला जाता है प्रयाग आओ, इलाहाबाद आओ, बुद्धिज्म की इंपॉर्टेंट काउंसिल की मीटिंग, और उसमें भास्कर वर्मन भी आते। तो ये याद रखिएगा कि एक तरीके के अच्छे अलायंस स्टैब्लिश हो गए थे। एक आधे इंसिडेंट को छोड़ दे तो इस तरीके के अच्छे अलायंसेस थे दोनों के बीच में, भास्कर वर्मन और हर्षवर्धन के बीच में। ह्यून सांग ये भी मेंशन करते हैं कि इनका कंट्रोल था नॉर्थ बंगाल के ऊपर, इवन नालंदा इन बिहार के ऊपर भी इनका काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस था। भास्कर वर्मन की डेथ के बाद ये पूरी डायनेस्टी खत्म हो गई और इस डायनेस्टी में अगली इस एरिया में अगली डायनेस्टी जो रूल करती है उनका नाम है मलेच्छास, और जो पहले राजा है जिनका नाम है सलस्तंभ। इतना क्लियर है कि यस और नो बताएं? इतना क्लियर है, यस और नो बताएं। तो हम लोगों ने बात की कि कैसे भास्कर वर्मन के परिवार वाले परेशान थे, कैसे हर्षवर्धन के परिवार वालों को मारा था कॉमन एनिमीज ने और उनका बदला लिया था दोनों ने मिलके।
इतना क्लियर है? अब कुछ इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस की बात कर लेते हैं। पहला इंपॉर्टेंट एविडेंस है उमाचल रॉक इंस्क्रिप्शन। ये गुप्ता स्क्रिप्ट में लिखा गया है, असम से मिला है और ये माना गया कि सुरेंद्र वर्मन नाम के इंडिविजुअल ने इसको लिखवाया था। ऐसा ही एक और इंस्क्रिप्शन आपको नगजारी कनिकर गांव रॉक इंस्क्रिप्शन में भी देखने को मिलेगा। तो ये वो इंस्क्रिप्शन है जो कि इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है रिगार्डिंग वर्मन्स। तो ऐसा माना जाता है कि बलराम आप जानते हैं कृष्ण भगवान के बड़े भाई, उनके टेम्पल को एक कंस्ट्रक्ट करवाया गया था सुरेंद्र वर्मन ने, और वहां पे ये आपको उमाचल रॉक इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा जिसमें वर्मन डायनेस्टी के राजाओं के बारे में इंफॉर्मेशन देखने को मिलती है। उसके अलावा निदानपुर कॉपर ग्रांट, ये भास्कर वर्मन ने इशू कराया था और इसके राइटर माने जाते हैं वासु वर्मा है। वासु वर्मा ने भास्कर वर्मन के कहने पे ये लिखवाया था। इसकी भाषा संस्कृत है और माना जाता है कि ये लिखवाया गया था जब शशांक को मार दिया गया था। और इसमें लिखा गया कि कैसे भास्कर वर्मन कितनी सारे एरिया को ग्रांट कर रहा है, कितने सारे एरिया को गिफ्ट कर रहा है। इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन है कि किस किस को ये जमीन दी गई है और ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहां से देखने को मिलती। तो Nidanpur copper plate copper grant याद रखिएगा। दुबी ग्रांट भी भास्कर वर्मन के साथ ही एसोसिएटेड है और उसके अलावा बादा गंगा एपिग्राफ ऑफ भूति वर्मन, ये इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज है। अब देखिए ये आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज फैक्चुअल चीजें हो जाती है क्योंकि आपको नाम पढ़ने पड़ते हैं, तो आपको ये एक आइडिया होना चाहिए, खास करके भास्कर वर्मन से रिलेटेड सारे फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। दुबी ग्रांट और निदानपुर कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन भी आपको आइडिया होना चाहिए। सो ये थे वर्मन्स। वर्मन्स के बारे में मैं दोबारा बता दूं कि ये क्लेम करते हैं अपने आप को लेजेंडरी डायनेस्टी से। इनके पहले राजा है पुष्य वर्मन और आखिरी राजा जिनका नाम देखने को मिलता है वो है भास्कर वर्मन। कुछ स्कॉलर्स का ये मानना है कि भास्कर वर्मन के बाद एक राजा आया था और कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि ये भास्कर वर्मन के बाद कोई राजा नहीं आया था। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपको महेंद्र वर्मन का नाम याद रखना है और आपको नाम याद रखना है भास्कर वर्मन का। ठीक है, आपको देखने को मिल रहा होगा कि भास्कर वर्मन बैचलर है, यानी उनके बाद उनका कोई अगली जनरेशन नहीं है, इसीलिए इसके एब्रप्ट एंड माना गया है। फिर मलेच्छा डायनेस्टी है और पालाज है, तो इनके बारे में भी थोड़ा सा एक रफ आइडिया ले लेते हैं।
क्योंकि कोई भरोसा नहीं एग्जामिनर आपको किस तरीके से पूछ ले। वर्मन्स का नाम तो सीधे सिलेबस में मेंशन है ही। वर्मन्स के बाद मलेच्छा डायनेस्टी रूल करती है और इनके पहले राजा है सलस्तंभ। स्तंभ मतलब पिलर होता है, आपको पता ही होगा। तो इनकी कैपिटल थी हरूपेश्वर इलाके से ये रूल करते थे और इन्होंने वर्मन डायनेस्टी को रिप्लेस किया था। इस डायनेस्टी के 21 रूलर्स माने जाते हैं, लेकिन ज्यादातर राजाओं का नाम देखने को नहीं मिलता। ये भी अपने आप को नरकासुर से ही क्लेम करते हैं कि हम भी उसी परिवार से बिलोंग करते हैं जिससे नरकासुर क्लेम आते थे, ताकि लेजिटिमेसी मिल सके। और इनके बाद पालाज आते हैं, तो इनकी ये लिस्ट है, सलस्तंभ, विग्रह स्तंभ, पलक और ये सब। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट राजा है हर्षवर्मन। तो याद रखिएगा हर्षवर्मन सबसे इंपॉर्टेंट राजा है और सल स्तंभ पहले राजा है और आखिरी राजा है त्याग सीमा। तो सल स्तंभ के नाम का मतलब ये पिलर ऑफ सॉल्ट ट्री। तो साल स्तंभ नाम से ही पता चल रहा है, स्तंभ मतलब पिलर, साल मतलब साल का पेड़, और ये भौमा से क्लेम करते हैं, जैसे कि एक ट्रेंड हो गया है। जैसे बहुत सारी नॉर्थ इंडिया की डायनेस्टी सोलर डायनेस्टीज या लूनर डायनेस्टी से क्लेम करती है कि हम सूर्यवंशी हैं या हम चंद्रवंशी हैं, वैसे ही वहां की डायनेस्टीज आपको वहीं से क्लेम करती हुई दिखेंगी कि हम भौमा डायनेस्टी से बिलोंग करते। रतनपाल राजा के इंस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इनका नाम। इन्होंने कैपिटल शिफ्ट की थी प्रगज्योतिषपुर से हरूपेश्वरा पे, तो कैपिटल हरूपेश्वरा थी इनकी, याद रखिएगा मलेच्छास की। और इसको चेंज करने वाले, इसको शिफ्ट करने वाले सल स्तंभ थे। और इसमें अलग अलग राजा आते हैं, जिसमें आखिरी राजा त्याग सिंह थे। बाकी ज्यादा राजाओं के बारे में बात नहीं करते, इंपॉर्टेंट राजा हर्षवर्मन के बारे में बात कर लेते। सो मलेच्छास की सबसे पावरफुल राजा हर्षवर्मन, इनकी डॉटर का नाम था राज्यमती, और इन्होंने मैट्रिमोनियल अलायंसेस स्टैब्लिश किए थे नेपाल के राजा जयदेव टू के साथ, जो कि वहां के पावरफुल राजा है। तो अगर आप अपनी डॉटर की शादी एक पावरफुल राजा ऑफ नेपाल से कर रहे हैं, तो यानी आपका नेपाल पे भी कंट्रोल है, और नेपाल के साथ कंट्रोल होने के साथ साथ इनके पास इतनी पावर थी कि ये बाकी सारे एरिया भी एक्सपेंड करते। सो जो पशुपति एपिग्राफ है जयदेव टू का, उसमें इनका मेंशन है तो जो जयदेव टू है, जो इनके एक तरीके से सन इन लॉ है, उनके में ये मेंशन है और बोला गया है कि गौदरादी कलिंगा कोसलपति, यानी हर्षवर्मन या हर्षदेव के पास कलिंग का इलाका भी है, कोसल का इलाका भी है, गौदरादी का भी इलाका है, बहुत सारा इलाका इन्होंने कब्जा कर रखा। अब ये पॉसिबल तभी है जब वो नेपाल के साथ मैट्रिमोनियल अलायंस हुआ और उससे उनको बहुत सारा फायदा मिला। सो कलिंग और कोसल पे कब्जा करने के बाद इन्होंने साउथ का भी चक्कर लगाया और बोला गया कि इनकी चालुक्य के राजा कीर्तिवर्मन टू के साथ भी कॉन्फ्लिक्ट हुई, लेकिन उन्होंने हरा दिया कीर्तिवर्मन टू ने। और ये ऐसा नहीं है कि लड़ाइयों का मेंशन सिर्फ इन्हीं की तरफ से देखने को मिलता है, इवन राष्ट्रकूटास के सोर्सेज दंती दुर्ग भी इसका मेंशन करते। अब अगर आप लोगों को याद हो, कीर्तिवर्मन चालुक्यास के आखिरी राजा थे जिनके टाइम पीरियड में आपको दंती दुर्ग का राइज देखने को मिलता है, यानी राष्ट्रकूटास का राइज देखने को मिलता है। तो कीर्तिवर्मन वीक हो रहे हैं, दंती दुर्ग आ रहे हैं, तो ये आपको एक आइडिया होना चाहिए। यानी हर्षदेव हर्षवर्मन इस डायनेस्टी के सबसे इंपॉर्टेंट राजा थे। और इन सारी चीजों को अगर हम सम अप करें तो इनके पास बहुत सारा इलाका था, अयोध्या से लेके हिमालय से लेके बे ऑफ बंगाल से लेके गंजाम तक का बहुत सारा इलाका था। फाइनली हर्षदेव को ओवरथ्रो करते हैं यशोवर्मन। हर्षवर्मन और इंपॉर्टेंट राजा हैं, दो तीन और इंपॉर्टेंट राजा हैं। तो हर्षवर्मन के बारे में आपको ये बताने को इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ खास है नहीं, एक दो पॉइंट है बस। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये कि इन्होंने टाइटल लिया था महाराजा धीराज परमवेश्वरा परम भट्टरक का। ऐसे टाइटल नॉर्मली यहाँ के राजा नहीं लेते थे। इनके बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिलती है युंथल ग्रांट और तेजपुर रॉक एपिग्राफ से। और ऐसा माना जाता है कि ये गौड़ डायनेस्टी के देवपाल के कॉन्टेम्प्ररी थे। देवपाल ऑफ गौड़, यानी ये पाला डायनेस्टी के देवपाल के कॉन्टेम्प्ररी थे। अगर आप टाइम को भी देखेंगे तो वहीं पे हिंट करता है। और इन्होंने एक बहुत सुंदर टेम्पल बनवाया था हेतु का, सुलिन का, जो कि लोकल डीटी एक तरीके से। तो तेजपुर असम के आगे आसपास के इलाके में बहुत सारा डेवलपमेंट इनके टाइम पीरियड में हुआ है। फिर वनम लवर मदेवा, जयमल है, बलराम थर्ड है, ये कुछ इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट राजा नहीं है और इनके बारे में अगर आपको आइडिया ना भी हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट त्याग सीमा के बारे में बात कर लेते हैं। ये आखिरी राजा थे सलस्तंभ डायनेस्टी के। इनका भी कोई बच्चा नहीं था।
इसीलिए इन्होंने अपने ऑफिसर ब्रह्मपाल को राजा अनाउंस कर दिया अपने आखिरी के टाइम पीरियड में, क्योंकि इनको पता है कि बच्चा नहीं है, चाइल्डलेस है, तो एनार्की हो सकती है, एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो उस एनार्की को फेस करने के लिए, उस एनार्की से बचने के लिए इन्होंने अपने गवर्नर ब्रह्मपाल को एज अ राजा अपॉइंट किया। और इसने भी क्लेम किया कि मैं नरकासुर के परिवार से ही बिलोंग करता हूं। तो अगेन नरकासुर का नाम आपको देखने को मिल रहा है। तो यहां ब्रह्मपाल से तीसरी डायनेस्टी स्टार्ट होती है जिसको कहते हैं पाला डायनेस्टी। और पाला डायनेस्टी ब्रह्मपाल से स्टार्ट होते हुए रतनपाल, इंद्रपाल, गोपाल, हर्षपाल, धर्मपाल, जयपाल। याद रखिएगा ये पाल वो पाल नहीं है जो बंगाल वाले हैं। जैसे एक कश्मीर का सेब होता है, एक हिमाचल का सेब होता है, एक उत्तराखंड का सेब होता है, वैसे ही बंगाल के पाल है और कमरूप के पाल है। तो बंगाल वाले पालास बुद्धिस्ट थे, इनके बारे में माना जाता है कि मोस्टली हिंदूज थे। ये भी क्लेम करते हैं नरकासुर से, भौमा डायनेस्टी से, और ये आखिरी डायनेस्टी है जिसने कमरूप पे रूल किया है। इसके बाद यहाँ पे फ्रेगमेंटेड पॉलिटिक्स आती है, यानी यहाँ पे कोई सिंगल प्लेयर नहीं आता। एक चीज आपको समझनी पड़ेगी कि पालास के इंस्क्रिप्शन या पालास के डॉक्यूमेंट्स में भी आपको ज्यादा नाम कमरूप का देखने को नहीं मिलता। कमरूप के जो पालास राजा वो टाइटल लेते हैं परम अद्वैत, परम भट्टरक, महाराजा धीराज का, यानी ये वही टाइटल है जो एक तरीके से गुप्तास लिया करते थे। उसके अलावा श्री वराहा का टाइटल भी लिया है। वराहा मैंने आपको बताया है विष्णु जी के अवतार है, यानी वैष्णविज्म का इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ प्रगज्योतिष अधिपति का भी टाइटल लिया है, जिसका मतलब है the ruler of Pragjyotish. तो ये सारे टाइटल्स इनके द्वारा लिए गए। पहले राजा ब्रह्मपाल, रतनपाल, इंद्रपाल, धर्मपाल, जयपाल, ये 4-5 राजा हैं। थोड़ा सा आपको एक आइडिया होना चाहिए। ब्रह्मपाल के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। मलेच्छास के आखिरी राजा त्याग सीमा का कोई वारिस नहीं था। उन्होंने कहा अगर मैं चला गया तो कौन राजा बनेगा, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बोर करके डिसाइड करना पड़ेगा या पोसमपा भाई पोसमपा करके डिसाइड करना पड़ेगा। तो ऑन अ सीरियस नोट, जब भी कोई राजा का कोई हायर नहीं होता तो एनार्की के चांसेस है, उसको अवॉइड करने के लिए इन्होंने ब्रह्मपाल को चूज कर लिया, जो कि उनके दरबार में मिनिस्टर था। सो ब्रह्मपाल शायद उससे पहले कहीं गवर्नर के रूप में काम करता था, और ये महीपाल नाम के राजा का कॉन्टेम्प्ररी है जो कि पाला डायनेस्टी के राजा थे। इनका कोई ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, लेकिन इनके जो सक्सेसर है रतनपाल, उन्होंने इनको बोला है महाराजा धीराज।
और ये बोला गया है जो इनके बेटे हैं रतनपाल, कि इन्होंने अपने बेटे के फेवर में अपनी गद्दी छोड़ दी थी, और ये इंफॉर्मेशन हमको देखने को मिलती है इनके बारे में। सो ब्रह्मपाल के बाद रतनपाल आए हैं। इन्होंने टाइटल लिया है, देखिए परमेश्वरा परम भट्टरक महाराजा धीराज, ये वही टाइटल है जो गुप्तास लिया करते थे, बड़े बड़े टाइटल, हाई साउंडिंग टाइटल। कैसे टाइटल, जैसे बाहुबली मूवी में आपने देखा होगा, वीरों के वीर, शूरवीर, महावीर, दुश्मन भी जिससे है कांपता, कालकिया का नरसंहार करने वाले हमारे माहिष्मती सम्राट के राजा बाहुबली। अब ये इतने टाइटल क्यों दिए गए हैं? ताकि ये सारी इंफॉर्मेशन मिल सके राजा के बारे में, राजा की स्ट्रेंथ के बारे में। तो रतनपाल के नाम के आगे भी ये सारे टाइटल देखने को मिलते हैं। इन्होंने अपनी कैपिटल बनाई और उस कैपिटल को का नाम दिया दुर्जया या इम्प्रेग्नेबल। रतनपाल के अचीवमेंट के बारे में आपको गोपाल की इंस्क्रिप्शन से भी इंफॉर्मेशन देखने को मिलती। अब ये भी देखने को मिलता है कि ये इस डायनेस्टी यानी पालाज ऑफ कमरूप ने पालाज ऑफ बंगाल को हराया था, राज्यपाल नाम के राजा को हराया था जो कि पाला डायनेस्टी ऑफ बंगाल के राजा थे। अब ये ट्रू है या फॉल्स है ये गोपाल जाने, उनसे लिखा हुआ इंस्क्रिप्शन जाने। फिर इंद्रपाल आते हैं। इंद्रपाल का ज्यादा मन पढ़ाई पे था रादर देन वॉर। इन्होंने दो copper plate grant plates issue किए हैं, गुवाहाटी और गोवा कुची प्लेट। और इन्होंने वराहा का नाम लिया, यानी विष्णु भगवान के एक अवतार की साथ अपने आप को एसोसिएट किया, यानी वैष्णविज्म यहाँ पे एक्सपेंड कर रहा था, यहाँ पे ग्रो कर रहा था। इंद्रपाल के बाद गोपाल आए। बात करते हैं धर्मपाल की। धर्मपाल अगेन नाम रिपीट हो रहे हैं, लेकिन आपको ये याद रखना पड़ेगा कि इसके भी कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स नहीं है, बस ये भी रिलीजन और लर्निंग के बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न थे और इनका मेंशन आपको देखने को मिलता है कलिक पुराण के। ऐसा देखने को मिलता है कि कलिक पुराण इनके टाइम पीरियड में, इनके पैट्रोनेज में ही लिखा गया था शायद। जयपाल इस पाला डायनेस्टी के आखिरी राजा। सो ये एक तरीके से कमरूप डायनेस्टीज में कौन कौन प्लेयर आ रहे हैं, कब कब आ रहे हैं, इसका एक आपको आइडिया लग गया होगा। सो इसका एक रफ आइडिया आपको लगा होना, आपको पता होना जरूरी है, क्योंकि यहां से हो सकता है बहुत सिंपल सवाल आ जाए, लेकिन अगर आपको नहीं पता, बिल्कुल आइडिया नहीं, तो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी। इसलिए मैंने आपको एक बेसिक आइडिया दे दिया है। तो तीन डायनेस्टीज है, तीनों डायनेस्टीज के इंपॉर्टेंट राजाओं के बारे में बात की मैंने।
तो पाला डायनेस्टी के धर्मपाल है, धर्मपाल के बाद एक और राजा है, एक दो राजा और है, फिर आखिरी राजा है जयपाल। देखिए जयपाल के बाद क्या हुआ, जितने भी लैंडलॉर्ड थे, जितने भी अलग अलग लोग थे, उन्होंने क्लेम कर लिया और कोई भी एक सिंगल पावर नहीं थी। तो इनसे पहले आने वाले राजा एंड इवन बाद वाले राजा भी इनके बारे में थोड़ी थोड़ी, जो बाद वाले राजा इनके बारे में थोड़ी इंफॉर्मेशन देते हैं, और इनसे पहले वाले जो राजा थे वो भी इतने पावरफुल राजा नहीं थे, एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा था ऑलरेडी। सो इतना क्लियर है, येस और नो बताएं। सो बेसिकली अभी हमने क्या बात की, हमने बात की कि यहाँ की तीन इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज हैं, जिसमें से वर्मन्स है, मलेच्छास है, then पालास है, और तीनों क्लेम करती हैं भौमा डायनेस्टी के नरकासुर या भागदत्त से। और ये डायनेस्टीज क्या थी मैं इसके बारे में भी बता चुका हूँ। ये माइथोलॉजिकल डायनेस्टीज है जिनका रेफरेंस आपको देखने को मिलता है महाभारत में, रामायण में, कलिक पुराण में। वर्मन डायनेस्टी के सबसे इंपॉर्टेंट राजा है भास्कर वर्मन, मलेच्छास के हर्षदेव हर्षवर्मन एंड पाला के गोपाल, इंद्रपाल, ये सब थोड़े थोड़े इंपॉर्टेंट राजा है, लेकिन उतना आउट एंड आउट कोई क्लियर यहाँ पे इतना पावरफुल राजा नहीं। रतनपाल को आप कंपैरेटिवली फिर भी ज्यादा पावरफुल राजा मान सकते हैं। ठीक है जी। ऐसा माना जाता है कि इस इलाके पे शायद रामपाल ने कब्जा कर लिया था एंड इवन रामपाल के जाने के बाद ये इलाका अलग अलग लैंडलॉर्ड्स के कब्जे में आ गया था। तो इतना आपको क्लियर होगा। अब इसको आज यहीं रैप अप करते हैं, सेना डायनेस्टी के बारे में अगले सेशन में बात करेंगे। तो आज हम लोगों ने एक तरीके से नॉर्थ ईस्ट वाले पार्ट को, इस वाले पोर्शन को फिनिश किया है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए एकदम न्यू हो सकती है, इसीलिए इसको मैं और ज़्यादा नहीं पढ़ाऊंगा, बस आपको इसी को रिवाइज कर लेना है। अगले सेशन में सेनास के बारे में बात करेंगे। सेनास के साथ साथ हम उड़ीसा की भी दो डायनेस्टीज को भी अगले ही सेशन में फिनिश करेंगे। तो अगला सेशन आपका थोड़ा कंपैरेटिवली बड़ा सेशन होगा, इसके लिए आप लोग रेडी रहिएगा। कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो, प्लीज पूछ लीजिएगा। सेशन को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगले सेशन में मिलते हैं अगले प्लेयर्स के साथ, अगले प्लेयर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.
तो ये हमने बात की एक पहली बार नॉर्थ ईस्ट वाले पोर्शन में। उम्मीद है आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी, इंपॉर्टेंट राजाओं के नाम याद रहे होंगे। एंड ऐसे ही अब हम नॉर्थ ईस्ट से फिनिश करते करते अब नीचे के इलाके में आएंगे, बंगाल को पढ़ेंगे, उड़ीसा को पढ़ेंगे, साउदर्न इंडिया के रीजनल प्लेयर्स को पढ़ेंगे, गुजरात के प्लेयर्स को पढ़ेंगे और फिर हम दिल्ली सल्तनत के बारे में बात करेंगे। तो ये वो प्लेयर्स हैं जिनके बारे में आप नॉर्मली नहीं जानते, इसीलिए ये जानना ज्यादा जरूरी हो जाता है। चलिए इसी नोट पे इसको रैप अप करते हैं, फिनिश करते हैं। गुड नाइट जी।